एक और सुहाना दिन इन नन्हे मुन्ने बच्चों के bablu dablu पार्क में, और कक्षा अब शुरू ही होने वाली है।
वहाँ एक बड़ा सा मधुमक्खी का छत्ता था, मुझसे भी ऊंचा। मेरी मम्मी ने कहा था कि कई साल पहले नॉर्थ की काली मधुमक्खियों ने उसे बनाया था। वो बहुत ही अच्छा शहद बनाते हैं। वो मुझे बहुत पसंद है।
अरे वाह,
वाह! हाँ, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ।
बच्चों, क्लास का वक्त हो गया। मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ, बताओ क्या है ये?
हाँ, ये चीज आखिर क्या है? हाँ?
मुझे भी देखने दो।
मुझे देखने दो।
ये बीन्स हैं।
बिल्कुल सही कहा, क्योंकि आज हम सीखेंगे कि बीन्स कैसे उगाए जाते हैं। एक बहुत पुरानी कहावत है जो मैं तुम्हें बताना चाहूंगा, और वो ये है, जैसे बीज तुम बोओगे वैसा ही फल तुम्हें मिलेगा। समझ गए? तो बताओ मुझे, किसी को पता है इस कहावत का मतलब क्या है?
नहीं।
बड़े, क्या तुम जानते हो इसके बारे में?
मुझे नहीं पता।
<laughs> चलो मैं तुम्हें समझाता हूँ बच्चों। इस कहावत का ये मतलब है कि अगर तुम तरबूज के बीज जमीन में बोओगे तो बदले में तुम्हें एक दिन तरबूज मिलेंगे, और अगर तुम बीन्स के बीज बोओगे तो एक दिन तुम्हें ढेर सारी बीन्स मिलेंगी। <laughs>
कोच डमरू, कोच डमरू, मेरे खिलौने वाले कार का क्या? अगर मैं इसे जमीन के नीचे उगाऊं तो क्या मुझे बहुत सारे कार मिलेंगे? बताओ।
नहीं निकू, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तब मैं भी इसी तरह सोचा करता था, और मैंने अपनी प्यारी गुलेल जमीन के अंदर गाड़ दी। सच में मेरा यकीन करो, क्योंकि मुझे लगा ऐसा करने से मुझे बहुत सारी नई नई गुलेल मिल जाएंगी। पर जानते हो ऐसा करके मुझे क्या मिला?
क्या?
मुझे एक बहुत गंदी सी गुलेल मिली। देखो बच्चों, खेती में हम अनाज और बीज उगाते हैं, जैसे कि ये बीन्स। तो तुम लोग अब समझ गए ना?
हाँ कोच डमरू।
बहुत अच्छे, चलो जाकर इन बीजों को जमीन में बो दें।
उन्होंने क्या कहा? स्वादिष्ट। तुम्हें वही मिलता है जो तुम बोते हो। मैं इस शहद की बोतल को उगाऊंगा तो मुझे बहुत सारा शहद मिलेगा। सब हो गया। ओह, मैं अपने इस पूरे शहद पर खाद छिड़क देता हूँ।
गुड मॉर्निंग बड़े।
लल्लू, तुम्हारे बास्केट में क्या है?
इसमें खाद है, मैं इसे अपनी फसल पर छिड़कने वाला हूँ।
लल्लू, तुम इसे सब जगह छिड़क दो।
सब हो गया।
लल्लू, क्या तुम इसमें से मुझे थोड़ा सा खाद दे सकते हो?
जितनी चाहिए ले लो। तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि ये राजकुमार तुम्हारा दोस्त है।
<laughs> शुक्रिया लल्लू। <laughs> शहद, शहद। <laughs> अब मुझसे बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा।
ये बड़े, तुम भी फसल उगा रहे हो?
नहीं, ये फसल नहीं है।
फसल नहीं है?
<laughs> नहीं नहीं।
तो क्या वो आलू है?
वो एक राज है।
अपने सबसे अच्छे दोस्त राजकुमार के लिए भी।
<laughs> माफ करो, थोड़ा इंतजार करो, मैं तुम सब लोगों को एक बड़ा सरप्राइज देने वाला हूँ।
उसमें क्या बड़ी बात है, रहने दो, मुझे भी नहीं जानना।
बाय लल्लू।
छोटे बड़े।
<laughs> लल्लू, हाँ? राजकुमार लल्लू, क्या हुआ? क्या तुम्हें भी खेलना है?
अगली बार खेलूंगा।
हाँ?
तुम्हें कुछ दिखाना है। मेरी फसल उगने लगी है।
सच में? हमें दिखाओ।
<laughs>
<laughs>
क्या बात है, देखो कितनी बढ़िया है ना ये।
वाह! हाँ, क्या मैं इनको पानी दूं? ओह, मुझे याद आया।
हाँ?
ओह, इसको क्या हुआ? इसमें से कुछ उग नहीं रहा। क्या बात है बड़े, मेरे बीज क्यों नहीं उग रहे हैं? शायद इसे और वक्त लगेगा।
या फिर तुम्हारे बीज सड़े हुए हैं।
वो बात नहीं है।
हाँ?
ओ, शायद मेरे ख्याल से शायद जो मैंने उगाया है उसके पत्ते ही नहीं होंगे। <laughs> यही बात होगी।
छोटे, क्या तुम्हें पता है ये किस बारे में बात कर रहा है?
<laughs> पता नहीं। शहद शहद, जल्दी बड़े हो जाओ, फिर मुझे खाने की कोई फिक्र नहीं। ओ, ये खाली हो गया। मुझे पता है, मैं छोटे से अभी शहद ले लेता हूँ, फिर मैं उसे अपने में से दुगना दे दूंगा। छोटे, क्या मैं थोड़ा सा तुम्हारा शहद उधार ले लूं? बिल्कुल नहीं, ये मेरे लिए भी काफी नहीं है। छोटे, अगर तुम मुझे अभी शहद दोगे तो मैं तुम्हें पूरे 8 शहद की बोतल दूंगा। इतना शहद तुम लाओगे कहाँ से? खैर, मेरे अपने तरीके हैं, तुम्हें जल्द पता चल जाएगा। ठीक है, लेकिन बड़े तुम अपना वादा मत भूलना।
वाह,
21, 22, 23, 24, 25, 25 के बाद क्या आता है? ओ, ये कितने सारे हैं, मैं तो गिन भी नहीं पा रहा हूँ। मैं उतना ही शहद उगाऊंगा जितने की फसल उगी है। <laughs> मेरे पास बहुत सारा शहद होगा। <laughs> रुको, ये तो बहुत सारा शहद है, मैं अकेले कैसे उठाऊंगा? <laughs> जब मेरा पक जाएगा तो तुम मेरी मदद करोगे ना? मैं तुम सबको दावत दूंगा।
हाँ। सुनो बड़े, तुमने क्या उगाया है?
<laughs> तुम्हें जल्द पता चल जाएगा।
हाँ? ठीक है।
क्या बढ़िया फसल है।
ला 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 ला। वाह, एक थैला भर फसल। अब मैं चलकर अपने शहद को भी खो दूंगा। मेरा शहद मुझसे रुका भी नहीं जा रहा। हाँ, शहद शहद, मैं आ गया। बाकी के कहाँ है? मेरा शहद, मेरा शहद। क्या तुमने मेरे शहद चुराए?
बड़े, हम मदद के लिए आ रहे हैं।
बड़े, तुम क्यों रो रहे हो? मेरा शहद, इस कीड़े ने मेरा सारा शहद चुरा लिया।
शहद?
पिछले हफ्ते की क्लास में कोच डमरू ने कहा था कि तुम्हें वही मिलेगा जो तुम बोगे। मुझे शहद बहुत पसंद है, इसलिए मैंने एक बोतल भर के शहद जमीन में डाला उगाने के लिए। मुझे लगा कि मुझे और शहद की बोतल मिलेंगी, पर देखो क्या मिला, कुछ नहीं।
बच्चों, मैं आ गया।
कोच डमरू, कोच डमरू,
कोच डमरू,
<laughs> तुम सब बहुत खुश दिख रहे हो।
कोच डमरू।
<laughs> उसने ऐसा किया?
तुम शैतान कीड़े।
देखो बड़े, उस नन्हे कीड़े को जाने दो।
नहीं, जब तक ये मेरा शहद वापस ना दे दे।
लेकिन तुम्हारा शहद उसके पास नहीं है।
तो फिर किसने मेरा शहद चुराया?
तुम्हारा शहद किसी ने नहीं चुराया है। लगता है क्लास में तुमने मेरी बात ध्यान से नहीं सुनी थी। सही कहा ना मैंने? याद रखना, हम जैसा बोते हैं वैसा ही फल हमें मिलता है। हम सिर्फ बीज ही बो सकते हैं, जैसे कि बीन्स, तरबूज के बीज, ऐसी ही चीजें। शहद कोई बीज नहीं है, उसे उगाया नहीं जा सकता।
अब मैं समझा।
मुझे माफ कर दो, मैं गलत था। कोच डमरू, मैं वादा करता हूँ मैं आगे से ध्यान रखूंगा।
बड़े
हाय दोस्तों, हमेशा याद रखें तुम्हें पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए। इस तरह से तुम नई नई चीजें सीख सकते हो। फिर मिलते हैं, बाय।
एक और नया दिन bablu dablu पार्क में सीखने के लिए।
अच्छी खुशबू है। आ? कौन है वहाँ? कौन है वहाँ? छोटे,
तुम तो डरपोक हो पिंकी।
मैं तुमसे डरती नहीं हूँ, मुझे अकेला छोड़ दो।
हाँ, मैं तो मजाक ही कर रहा था।
राजकुमार लल्लू, तुम्हारी बारी है।
यहाँ नहीं,
ये दोस्तों, तुम लोग क्या कर रहे हो?
यहाँ ठीक नहीं रहेगा।
लल्लू यहाँ रखो।
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई?
चलो देर हो रही है, मैं वापस लेता हूँ।
उधर ही रुको, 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 मुन्ना उसे पकड़ो, आप भागने ना पाए।
वो कौन था?
वो छोटे हैं, पकड़ो उसे।
छोटे, हम तुम्हें ढूंढ लेंगे। ला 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 ला। बड़े,
छोटे यहाँ हैं, छोटे माफी मांगो। हाँ, माफी मांगो, चलो।
हाँ, तुम्हें माफी मांगनी होगा।
सच में? पहले मुझे पकड़ के दिखाओ।
रुक जाओ, रुक जाओ।
मैं जी को बताती हूँ तुमने क्या किया है। हाँ, चलो।
बच्चों, परिवार से मुलाकात करने का वक्त इस बार फिर से आ गया।
बहुत मजेदार, मजा आएगा।
मिस बनर्जी, पहले मेरे घर पर।
मिस बनर्जी पहले मेरे घर, पहले मेरे घर। मिस बनर्जी घर जाने वाली है, मतलब माँ को मेरी सारी शिकायतें मिल जाएंगी। अब मैं क्या करूँ? हाँ, अब मैं क्या करूँ? मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। हाँ? बड़े, मैं तुम्हारे लिए तितली लाया हूँ। अगर मिस बनर्जी के आने के बाद किसी को नहीं बताओगे तो तुम ये ले सकते हो। मेरे होंठ सील गए हैं। मिस बनर्जी शायद मंगू के घर गई होंगी अभी।
मिस बनर्जी, मेरे घर आने के लिए शुक्रिया।
हाँ?
कोई बात नहीं मंगू।
मिस बनर्जी अब किसके घर जाएंगी वो? मैं छुप जाता हूँ।
मंगू, ऐसे ही मेहनत करते रहो।
हाँ, मैं करूँगा। Good bye miss Banerjee.
फिर मिलते हैं।
बाय बाय, फिर मिलेंगे।
बाय।
क्या वो मेरे घर जा रही है?
वापस जल्दी आना।
वो उस तरफ जा रही है, वो शायद मेरे घर जाएंगी।
छोटे, तुम यहाँ क्यों आए हो? मिस बनर्जी बबली के घर जा रही है।
क्या सच में?
हाँ सच में।
<laughs> शुक्रिया मंगू।
हाँ?
<laughs>
मुझे जाने दो।
फिर मिलेंगे। ला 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 ला। मम्मी,
छोटे,
मम्मी तुम इतनी जल्दी कहाँ चली?
बबली की मम्मी ने पेस्ट्रीज बनाई हैं, हमें खाने के लिए बुलाया है।
मजा आ गया। रुको मम्मी सुनो, तुम वहाँ नहीं जा सकती हो।
ऐसा क्यों कह रहे हो?
क्या तुम कल जा सकती हो? प्लीज मम्मी मत जाओ।
छोटे, कल तक तो वो बासी हो जाएंगी। चलो ना, तुम्हें बहुत अच्छी लगेंगी। <laughs> छोटे, जल्दी चलो, वरना देर हो जाएगी।
अरे नहीं, मिस बनर्जी भी होंगी वहाँ, अब तो पोल खुल जाएगी। हाँ?
हाँ मामा बेर, आइए और कुछ पेस्ट्रीज का स्वाद चखिए।
ठीक है।
हाँ, मिस बनर्जी कहाँ है?
क्या बात है, पेस्ट्रीज सच में अच्छी हैं।
चलो मिस बनर्जी तो नहीं है। क्या खुशबू है, मजेदार। <laughs> मम्मी, जब हम घर पहुंच जाएंगे तो मैं एक और खा सकता हूँ?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम तो अच्छे बच्चे हो।
ये
बड़े, तुम्हारी मम्मी और छोटे कब तक आएंगे?
नहीं, मुझे नहीं पता।
मिस बनर्जी, छोटे देखो कौन आया है।
हाँ, हाँ, मिस बनर्जी।
छोटे, बात क्या है?
नहीं नहीं, कुछ नहीं।
तो चलो मिस बनर्जी से मिलें।
बड़े, तुम बहुत प्यारे हो, सच में।
बड़े,
मम्मी
कैसे हो?
मम्मी, मम्मी प्लीज रुको ना।
हाँ? क्या बात है? छोटे, चलो ना।
Mummy mummy mummy, miss Banerjee बोल रही है मैं कितना अच्छे से रहा।
बड़े, ओ सच में?
मैं क्या करूं अब? छोटे चलो चलो।
मिस बनर्जी, आपसे मिलकर खुशी हुई।
आज परिवार से मिलने का समय है।
ओह अच्छा।
छोटे चलो।
क्यों बच्चों, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि मिस बनर्जी हमसे मिलने आने वाली है?
छोटे ने मुझे ये मत बोलो। क्या नहीं बोलूं? कुछ नहीं।
छोटे, छोटे, क्या हुआ? तुम इतने उदास क्यों?
क्या करूं, क्या करूं?
छोटे, क्या तुम्हारा पेट दुख रहा है?
हाँ, ओह, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। मुझे देखने दो।
छोटे, क्या हुआ तुम्हें?
ओह,
क्या तुम्हें चोट लगी है?
मम्मी मम्मी, छोटे के पेट में दर्द है।
हाँ? छोटे, अंदर चलो और आराम करो।
हाँ छोटे, चलो अंदर चल के आराम करो।
मम्मी, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ।
ठीक है। अब तुम्हें कैसा लग रहा है?
बहुत दर्द हो रहा है।
आराम करो। मिस बनर्जी, आपकी पेस्ट्रीज खाकर देखिए, बबली की मम्मी ने दी हैं, बहुत अच्छी हैं।
हाँ, मेरी पेस्ट्री।
हाँ?
मम्मी, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। छोटे, ये पेस्ट्री बहुत टेस्टी है, लाओ मैं तुम्हें खिलाता हूँ। हाँ।
छोटे, तुम्हारे पेट में दर्द है, तुम नहीं खा सकते। तुम ये काढ़ा पियो, तुम्हें आराम मिलेगा।
मम्मी, मेरे पास बैठो ना।
हाँ छोटे।
छोटे, मम्मी को मिस बनर्जी से बात करनी है, मैं तुम्हारे साथ रुकता हूँ।
मिसेस शर्मा,
आ रही हूँ।
मैं आपसे आपके बच्चों के बारे में बात करने आई हूँ। जैसा कि आप जानती हैं कि ये बच्चों की प्रोग्रेस के लिए जरूरी है। मैं चाहती हूँ कि आपको।
मम्मी, मेरा पेट।
छोटे, छोटे, क्या हुआ तुम्हें?
मुझे पता है क्या करना है। रुक जाओ, रुक जाओ, बड़े रुक, बस करो, मुझे गुदगुदी हो रही है।
बड़े, अपने भाई का ध्यान रखो।
मैं आपको बताना चाहती हूँ, पिछले कुछ दिनों से छोटे को।
मम्मी, मम्मी, मम्मी,
छोटे, क्या हुआ?
मम्मी, मम्मी चलो ना, बाहर घूमने चलते हैं।
हाँ?
चलो ना।
छोटे,
छोटे, हाँ? <laughs> छोटे, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। चलो चले।
छोटे, तुम बड़े के साथ जाकर खेलो, मैं मिस बनर्जी से जरूरी बात कर लेती हूँ।
चलो मम्मी, छोटे चलो। छोटे।
मिसेस शर्मा, असल में मैं आपको बताना चाहती थी कि छोटे का रिपोर्ट कार्ड।
मम्मी, नहीं, मैं बीमार नहीं था, मैं नाटक कर रहा था।
हाँ, तुम बीमार नहीं हो?
नहीं, मैं ये नहीं चाहता था कि मिस बनर्जी आपको मेरी शिकायत करें, इसलिए नाटक किया।
बस इतनी सी बात।
अगर छोटे बीमार नहीं है तो वो पेस्ट्री खा सकता है।
हाँ, तुम पेस्ट्री खा सकते हो छोटे।
क्या सच में? हाय दोस्तों, सबको निडर होकर अपनी तकलीफों का सामना करना चाहिए और अगर तुमसे कोई गलती हो जाए तो उसे सुधार लो। इस तरह से तुम एक अच्छे सेब बन पाओगे। बाय।